शून्य सप्ताह की संकल्पना एवं शून्य सप्ताह के दौरान आपको छः दिन तक क्या कार्य करवाना है, क्या दैनिक कार्य करवाना है, क्या योजना बनवानी है, साथ ही साथ शून्य सप्ताह क्या है, कब से कब तक शून्य सप्ताह चलेगा और इस पूरे शून्य सप्ताह के दौरान आपको क्या करना है, क्या-क्या बच्चों को बताना है, तो सभी जानकारी जानने के लिए आप वीडियो में अंत तक जरूर बने रहें। तो शुरू करते हैं इस वीडियो को। हेलो दोस्तों नमस्कार, आप देख रहे हैं dailygrow यूट्यूब चैनल। हम लोग इस सप्ताह में कैसे पढ़ाना है, शून्य सप्ताह की संकल्पना क्या है, दैनिक कार्य योजना किस प्रकार से हमें तैयार करनी है, किस प्रकार से बच्चों को पढ़ाना है, विद्यालय में सबसे पहले जो बच्चे अब आएंगे उसमें हमें क्या करना है, तो वो सभी जानकारी आपको इस वीडियो में मिलने वाली है, इसलिए आप वीडियो में अंत तक जरूर बने रहें। तो शुरू करते हैं इस वीडियो को और देखते हैं इस जानकारी को। तो सबसे पहला जो दिया गया है, आठ सप्ताह के इस भाषा शिक्षण योजना की शुरुआत के पहले स्कूल खुलते ही विद्यार्थियों के साथ एक सप्ताह तक परिचय एवं वार्म अप गतिविधियों पर कार्य किया जाएगा। तो जो शून्य सप्ताह होगा उसमें कुछ नहीं करना है आपको, बच्चों के साथ में केवल परिचय होगा, वार्म अप गतिविधियां करवाई जाएंगी। इसे हमने शून्य सप्ताह का नाम दिया है। इसमें जो लिखा है वो मैं आपको पढ़ करके बता रहा हूँ। उसके बाद में इस संदर्शिका के पाठ दो में हमने इस पर बातचीत की है। इस पाठ में हम शून्य सप्ताह की दैनिक कार्य योजना पर चर्चा करेंगे। इस सप्ताह में भी हमें एक सौ बीस मिनट उपलब्ध होंगे, लेकिन हम इसे मौखिक भाषा का विकास या डिकोडिंग कालांश में विभाजित नहीं कर रहे हैं। फिर उसके बाद में लिखा है, इस सप्ताह में गतिविधियों को सीखने सिखाने के दृष्टिकोण से नहीं बल्कि बच्चों को स्कूल से जोड़ने के उद्देश्य से करवाया जाएगा। यह गतिविधियों के स्वरूप एवं कठिनाइयों के स्तर में देखा जा सकता है। इसके बाद में शून्य सप्ताह की जो दैनिक कार्य योजना है अब उसको देखते हैं। तो यहाँ पर लिखा हुआ है, जैसा कि आप देख पा रहे होंगे, शून्य सप्ताह। सबसे पहले इसका परिचय कर लेते हैं, क्या है शून्य सप्ताह, क्या इसके बारे में दिया गया है यहाँ पर। तो यहाँ पर लिखा हुआ है परिचय में, सबसे पहले बच्चों को अपना नाम, उनके परिवार में कौन-कौन हैं और उन्हें खाने में क्या पसंद है यह बताने को कहें। इससे पहले आप अपने बारे में बच्चों को ज़रूर बताएं, बच्चे उसी आधार पर अपने बारे में परिचय देंगे। इसके बाद में देखते हैं कहानी। ये कहानी से संबंधित क्या टॉपिक है, टॉपिक है इसको देख लेते हैं। तो इसमें जो लिखा हुआ है वो है, सभी बच्चों को एक गोलाकार में बैठाएं और उन्हें स्थानीय भाषा में कोई कहानी पूरे हाव भाव के साथ सुनाएं। आप आधारशिला क्रियान्वयन संदर्श का कक्षा एक पृष्ठ संख्या अड़सठ से दर्जी का और हाथी कहानी भी सुना सकते हैं। कहानी सुनने के बाद आप इस कहानी पर बच्चों से थोड़ी बातचीत, कुछ साधारण और अनुभव वाले प्रश्न करें।
आप अपने मन से कोई भी चित्र बनाने को कह सकते हैं। चित्र बनाने के बाद इन पर आप बच्चों से अवश्य बात करें और जानने का प्रयास करें कि उन्होंने क्या और क्यों बनाया है। इसके बाद में इसमें जो नेक्स्ट पॉइंट है वो है मौखिक खेल गतिविधि का, और इसके बारे में दिया गया है आधारशिला क्रियान्वयन संदर्श का कक्षा एक पृष्ठ संख्या उनहत्तर से क्या क्या होता है गतिविधि कराएँ। तो ये जो गतिविधियां हैं यहाँ पर दी गई हैं, जब आप इस संदर्शिका को पढ़ रहे होंगे तो वहाँ पर ये सब है। इसके बाद में कविता के बारे में क्या लिखा हुआ है इसमें, बच्चों को स्थानीय भाषा में कोई कविता पूरे हाव भाव के साथ सुनाएं, फिर सभी बच्चों को अपने साथ साथ कविता गाने के लिए प्रोत्साहित करें। इसे आ, कम से कम दो तीन बार करें, बच्चों को भी हाव भाव के साथ कविता गाने को कहें। इसके बाद में जो आगे पॉइंट है वो है चित्र चार्ट पर बातचीत। तो इससे क्या होगा बच्चों में वो बारे में जानते हैं। तो परिवार पर कार्य किया जाएगा, बच्चों को एक गोले में बैठाएं ताकि सभी को चित्र चार्ट दिख सके। चित्र चार्ट पर बच्चों के साथ बात करें, बच्चों बच्चों से बात करें और उसके बाद में आप सबसे पहले उन्हें चित्र में क्या-क्या दिख रहा है उनके नाम बताने को कहें। बच्चे किसी भी भाषा में इन चीज़ों के नाम बता सकते हैं। फिर आप बच्चों से चित्र में क्या हो रहा है इस पर अनुमान लगाने को कहें। बच्चे शब्दों या अधूरे वाक्यों में अपनी बात बता सकते हैं। सभी प्रतिक्रियाओं को सुनें और छोटे एवं सरल सवालों की मदद से चित्र के प्रति उनकी रुचि और उत्साह को बढ़ाएं। तो इस प्रकार से यहाँ पर चित्र चार्ट की बात थी। अब हम देखते हैं चित्र चार्ट पर बातचीत कैसे करनी है उस बारे में। तो जैसे मान के चलिए कोई आपने चित्र चार्ट सड़क पर कार्य किया जाएगा और उसी के बारे में यहाँ पर पिछले दिनों की तरह इस पर बातचीत करेंगे। तो अब लिखा हुआ है यहाँ पर कहानी, सभी बच्चों को एक गोलाकार में बैठाएं और उन्हें सहज एक पाठ आठ शेरू कहानी को पढ़कर सुनाएं। इससे पहले आप बच्चों को अपनी अपनी सहज की प्रतियों को निकालने के लिए कहें। पाठ आठ में दिखने के निर्देश दें, देखने के निर्देश दें। आप उन्हें सहज एक से पाठ आठ में दिए गए चित्रों को दिखाएं और अपने अपनी पुस्तक के पन्नों को पलटते हुए कक्षा पाठ आठ के चित्रों पर लाने को कहें। चित्रों के आधार पर कहानी में क्या हो रहा है इसका अनुमान आप उन्हें लगाने दें। बच्चों की प्रतिक्रियाओं को सही या गलत उत्तर में ना बांटें तथा हर जवाब को कक्षा में स्थान दें। अब उन्हें किताब में से कहानी सुनाएं। पाठ के शीर्षक का उनके ध्यान दिलाएं। कहानी सुनाने के बाद आप इन कहानी पर बच्चों से थोड़ी बातचीत करें और उन्हें यह भी पूछ सकते हैं कि इस कहानी का कोई अन्य नाम या कोई शीर्षक हो सकता है। आखिर में उन्हें आप अपने मन से कोई भी चित्र बनाने को कहें और उस पर बातचीत जरूर करें। इसके बाद में यहाँ पर मौखिक खेल गतिविधि की बात की गई है। तो यहाँ पर लिखा हुआ है कि आधारशिला क्रियान्वयन संदर्श का कक्षा एक पृष्ठ संख्या उनहत्तर से ओला ओला बम का गोला गतिविधि कराएँ। इसके बाद कविता से संबंधित यहाँ पर लिखा हुआ है कि पहले दिन से दिन की तरह ही इस दिन भी कविता पर कार्य किया जाएगा। आप अपने मन से कोई भी स्थानीय कविता ले सकते हैं, पिछले दिन की कविता को भी सम्मिलित करें। इसके बाद में नेक्स्ट है मोटर स्किल यानी कि कौशल का विकास किस प्रकार से होगा। तो यहाँ पर लिखा है बच्चों में पाँच से छः छोटे समूह में बांटें और उन्हें एक कागज़ या पेपर प्लेट में तीन चार अलग अलग अनाज दें, जैसे चावल, गेहूँ, दाल, मटर, राजमा आदि। अब हर समूह को इनको अलग अलग छांटने को कहें। इससे बच्चों को एक दूसरे की बात करने के मौके के साथ साथ उन्हें एक समूह में कार्य करने का अनुभव भी होगा। इसके बाद में परिचय नेक्स्ट है यानी कि थर्ड डे में। तो थर्ड डे में हमें क्या करना है वो देख लेते हैं। सबसे पहले बच्चों को जोड़ों में बैठने को कहें और एक दूसरे को स्कूल में अब तक क्या अच्छा लगा इस पर बातचीत करने को कहें। इसका एक उदाहरण गतिविधि की शुरुआत में दें। इससे बच्चों को क्या-क्या बातचीत करनी है इसकी थोड़ी समझ बनेगी। गतिविधि के अंत में पाँच से सात बच्चों को अपनी बातों को पूरी कक्षा के सामने साझा करने को कहें। आप भाषा या व्याकरण की दृष्टि से उनकी प्रतिक्रिया को न आंकें और न ही सुधार करें। इसके बाद में कहानी की बात इसमें की गई है। तो कहानी में यहाँ पर क्या करना है, कहानी में आधारशिला क्रियान्वयन संदर्श का कक्षा एक पृष्ठ संख्या छियासठ से अड़सठ में से कोई भी कहानी ले सकते हैं। पूरे हाव भाव से कहानी सुनाने के बाद बच्चों को इसी कहानी को अपने शब्दों में सुनाने को कहें। बच्चे इस तरह से कहानी नहीं सुना पाएंगे जैसे आपने सुनाई हो, क्योंकि यह एक उच्च स्तर का कौशल है। बच्चे कुछ शब्दों में, अधूरे वाक्यों में और कहानी में अनेक यह अनेक तरह से बदलाव करते हुए कहानी सुनाएंगे। इसे कहानी में जगह दें और सुधार करने से बचें। यहाँ उद्देश्य बच्चों को गतिविधि से जोड़ना, उनमें विश्वास पैदा करना तथा धीरे-धीरे सीखने सिखाने की प्रक्रिया को जोड़ना है। इसके बाद में है लेबरिंग कार्य। तो लेबरिंग कार्य में क्या बच्चों को दिखाना है, करवाना है, वो देख लेते हैं। तो लेबरिंग कार्य में बच्चों को अपनी कक्षा का अवलोकन करने को कहें और कक्षा में दिख रही चीज़ों के नाम बोलने को कहें। आप शुरुआत में बच्चों को एक दो उदाहरण दें, बच्चों द्वारा बोले जाने वाली चीज़ों को बोर्ड पर लिखें और फिर बच्चों को बोर्ड पर क्या लिखा है इसकी पहचान करने को कहें। इस सूची से कुछ चीज़ों के नाम को चार्ट पेपर पर बड़े-बड़े अक्षरों में लिखें और उस चीज़ के ऊपर चिपका दें, जैसे दीवार, बोर्ड, कुर्सी, गाड़ी, दरवाज़ा, खिड़की, टेबल आदि। अगले दो तीन सप्ताह में बच्चों को चार्ट पेपर पर लिखें नामों को देखकर पढ़ने के मौके दें एवं अभ्यास कराएं। इसके बाद में कविता इस दिन क्या करवानी है, कविता से संबंधित यहाँ पर जो लिखा हुआ है उसको देखते हैं। तो यहाँ लिखा है, बच्चों को सहज एक से पाठ एक की कविता रेलगाड़ी को पूरे हाव भाव के साथ सुनाएं। फिर सभी बच्चों को आपके साथ साथ कविता गाने के लिए प्रोत्साहित करें। इसे कम से कम दो तीन बार करें। बच्चों को भी हाव भाव के साथ कविता गाने को कहें। पिछली कविताओं को भी शामिल करें और बच्चों के साथ गाएं। इसके बाद में इसमें मोटर स्किल की बात है, तो मोटर स्किल में यहाँ पर क्या करना है, कौशल विकास के लिए बच्चों को पाँच छः छोटे समूहों में बांटें और उन्हें एक कागज़ या पेपर प्लेट में अलग-अलग रंग के फूलों पंखुड़ियों को दें। अब बच्चों को इन फूलों पंखुड़ियों को रंगों के आधार पर विभाजित करने को कहें। इसके बाद में चौथे दिन की जो कार्य योजना है उसमें क्या करना है वो देखते हैं। तो चौथे दिन में बच्चों को छोटे-छोटे समूहों में बैठने को कहें और उन्हें अपने पसंदीदा त्यौहार के बारे में कुछ बातें करने को कहें। इसका एक उदाहरण गतिविधि की शुरुआत में दें। इससे बच्चों को क्या-क्या बातचीत करनी है इसकी थोड़ी समझ बनेगी। गतिविधि के अंत में पाँच से सात बच्चों को अपनी बातों को पूरी कक्षा के सामने साझा करने को कहें। ध्यान रखें कि अलग-अलग दिन अलग-अलग बच्चों को कक्षा के सामने अपनी बातों को रखने का अवसर मिले। आप भाषा या व्याकरण की दृष्टि से उनकी प्रतिक्रिया को न आंकें और न ही सुधार करें। इसके बाद में कहानी, कहानी के बारे में है। सहज पाठ दस रीता की गुड़िया पर पिछले दिन की तरह ही कार्य करें। इसके बाद में यहाँ पर प्रिंट से परिचय की कार्य की विधि बात की गई है। तो बच्चों को बारी-बारी से अपने नामों को बोलने को कहें और आप उनके नामों को बोर्ड पर लिखें। फिर बच्चों को बोर्ड पर क्या लिखा है इसकी पहचान करने को कहें। अगर बच्चे अपने नामों को बोर्ड से पहचान कर पाते हैं, बता पाते हैं, गलती करें तो उनको सुधार करें। अब इन नामों को चार्ट पेपर पर बड़े-बड़े अक्षरों में लिखें और कक्षा की किसी दीवार पर चिपका दें। इस चार्ट को बच्चों को नज़र के स्तर पर रखें ताकि उनकी नज़र अपने नामों पर पड़ती रहे। अगले दो तीन सप्ताह में बच्चों को अपने नामों को चार्ट पेपर से देखकर पढ़ने के मौके दें और अभ्यास कराएं। इसके बाद में कविता और मोटर स्किल की बात की गई है। कविता में आधारशिला क्रियान्वयन संदर्श का एक कक्षा एक पृष्ठ संख्या बासठ से पैंसठ।
में कोई एक कविता बच्चों को पूरे हाव भाव के साथ सुनाएं। इस पर वैसे ही कार्य करें जैसे आपने पिछले दिन कुछ कार्य किया था। उसके बाद मोटर स्किल कौशल की बात की गई तो बोर्ड पर कुछ आकृतियां बनाएं जैसे गोला, त्रिभुज, आयत, वर्ग, शंकु, अंडाकृति आदि, और बच्चों को इन्हें देखकर एक पेपर पर बनाने और रंग भरने को कहें। पेपर के ऊपर वाले हिस्से में बच्चों को अपने नाम लिखने को कहें। बच्चे अपना नाम सही से नहीं लिख पाएंगे, यह मुमकिन है, परंतु बच्चों ने जैसे भी लिखा है वह अभी के लिए ठीक है। अब बच्चों के इस कार्य को कक्षा के किसी भी एक दीवार पर चिपका दें। इसके बाद में भाग दो की बात की गई है, संदर्श का भाग दो, कार्यक्रम की शिक्षण योजना एवं कार्य योजना। तो यहाँ पर क्या है, अनुभव पर चर्चा। बच्चों को छोटे-छोटे समूहों में बैठने को कहें और उन्हें अपने पसंदीदा खेल के बारे में कुछ बातें करने को कहें। इस गतिविधि को पिछले दिन के अनुभव पर चर्चा करते हुए कराएं। कहानी, इसमें आधारशिला क्रियान्वयन संदर्श का कक्षा एक पृष्ठ संख्या छाछठ से अड़सठ में से कोई भी कहानी लें और उसके बाद में आपको क्या करना है, इस पर पिछले दिनों की तरह ही कार्य करें। इसके बाद में लेबलिंग प्रिंट से परिचय, कक्षा में अभी तक कराई गई लेबलिंग या प्रिंट से परिचय का अभ्यास कराएं। कविता आधारशिला क्रियान्वयन संदर्श का कक्षा एक पृष्ठ संख्या बासठ से पैंसठ से कोई भी कविता बच्चों को पूरे हाव भाव के साथ सुनाएं। इस पर बच्चे जो होंगे वैसे ही कार्य करें जैसे आपने पिछले दिनों कार्य किया। मोटर स्किल या कौशल विकास की बात अब करते हैं तो कौशल विकास में क्या करना है, बोर्ड पर कुछ नए चित्र सामान्य बनाएं जैसे आम, इमली, सेब, बल्ला, गेंद, चूहा आदि। इन चित्रों के नीचे इनके नाम भी लिखें। इन चित्रों की बनावट को सरल करें, सरल रखें ताकि बच्चों के लिए आसानी हो। बच्चों को इन्हें देखकर एक पेपर में बनाने, इनके नाम लिखने और रंग भरने को कहें। पेपर के ऊपर वाले हिस्से में बच्चों को अपने नाम लिखने को कहें। अब बच्चों को इस कार्य को कक्षा के किसी एक दीवार पर चस्पा कर दें। अब बात करते हैं छठवें सप्ताह में कार्य पर चर्चा। तो जिस प्रकार से बच्चों को छोटे-छोटे समूहों में बैठने को कहें, उन्होंने घर के स्कूल की तरफ आते समय क्या-क्या देखा, क्या-क्या देखते हैं, इस पर कुछ बातें करने को कहें। इस गतिविधि को पिछले दिन के कार्य अनुभव से जरूर जोड़ें, उनसे चर्चा करें। इसके बाद में कहानी आधारशिला क्रियान्वयन संदर्भ का कक्षा एक प्रश्न संख्या छाछठ से अड़सठ में से कोई भी कहानी ले सकते हैं। इस पर पिछले दिनों की तरह ही कार्य करें। इसके बाद लेबलिंग पर कार्य की बात है तो कक्षा में अभी तक कराई गई लेबलिंग के कार्य का अभ्यास कराएं। उसके बाद कविता आधारशिला क्रियान्वयन संदर्भ का कक्षा एक प्रश्न संख्या बासठ से पैंसठ से कोई भी कविता बच्चों को पूरे हाव भाव के साथ सुनाएं। इस पर वैसे ही कार्य करें जैसे आपने पिछले दिनों में किया। मोटर स्किल बोर्ड पर कुछ नए चित्र सामान्य जैसे ताला, किताब, पेन, टेबल, बोतल, तारा, पहाड़ आदि। इन चित्रों के नीचे इनका नाम भी लिखें। इन चित्रों की बनावट को सरल रखें ताकि बच्चों के लिए आसानी हो। बच्चों को इन्हें देखकर एक पेपर में बनाने को कहें।
तो इस प्रकार से आपने देखा जो शून्य सप्ताह होगा, शून्य सप्ताह की जो योजना होगी वो पूरा हमने आपको छः दिन की योजना यहाँ पर दिखाई। इस पीडीएफ को भी आप प्राप्त कर सकते हैं हमारे टेलीग्राम और व्हाट्सएप ग्रुप चैनल से। तो उम्मीद करता हूँ वीडियो आपको पसंद आया होगा। यदि वीडियो पसंद आए तो इसको लाइक ज़रूर कर दें, साथ ही अपने शिक्षक साथियों में शेयर करें।